वीडियो में हम देखेंगे base four to base five conversion. Base four का क्या मतलब है? मतलब इस नंबर सिस्टम में आप फोर डिजिट यूज कर सकते हो। वो फोर डिजिट है जीरो से लेकर थ्री तक, मतलब zero, one, two and three. ठीक है, इन थ्री, इन फोर डिजिट को आप यूज कर सकते हो किसी भी नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए जो कि इस नंबर सिस्टम में हो। ठीक है, अब base5 का क्या मतलब है? इसमें आप फाइव डिजिट यूज कर सकते हो। वो डिजिट है जीरो से लेकर फोर तक, मतलब zero, one, two, three and four. मतलब इन फाइव डिजिट को आप यूज करके कोई भी नंबर रिप्रेजेंट कर सकते हो इन base5 number system. तो इस वीडियो में हम देखेंगे how to convert a base four number to a base five number. तो एग्जाम्पल ले लेते हैं एक, जैसे आपके पास कोई नंबर है टू थ्री पॉइंट वन, ठीक है, ये एक बेस फोर नंबर है, इसको आपको कन्वर्ट करना है base5 में। तो आप कैसे कन्वर्ट करोगे? तो सिंपल है, पहले आप इसे बेस फोर से बेस टेन में कन्वर्ट कर लो, फिर इसे बेस टेन से base5 में हम कन्वर्ट करेंगे। तो देखते हैं कैसे करेंगे। फर्स्ट स्टेप क्या होगा हमारा, जो हमारे पास नंबर है जो कि बेस फोर में है उसे आपको कन्वर्ट करना है पहले, पहले बेस टेन में। ठीक है, तो कर लो। तो ये आपके पास नंबर आ गया, इसको आपको मल्टीप्लाई करना है फोर टू द पावर एन से। अब decimal से लेफ्ट साइड जाते हुए फोर की पावर इंक्रीज होगी और राइट साइड जाते हुए फोर की पावर डिक्रीज होगी। तो हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे जीरो से, decimal पॉइंट से। ठीक है, जीरो से स्टार्ट करा। अब लेफ्ट साइड जाते हुए इंक्रीज करेगी फोर की पावर, तो यहाँ पर होगी फोर टू द पावर वन, और राइट साइड जाते हुए डिक्रीज करेगी तो यहाँ पर जीरो से डिक्रीज होकर क्या आ गई, माइनस वन। ठीक है, अब आपको क्या करना है, इन सारी डिजिट को इनसे मल्टीप्लाई कर देना है। ठीक है, टू को मल्टीप्लाई करना है इससे, थ्री को इससे और वन को इससे। अब आप इसको सॉल्व करके लिख लो तो यहाँ आ जाएगा one into four four to the power minus one. ठीक है, आप इसे ऐसे लिख लो और यहाँ आ जाएगा three into four to the power zero और यहाँ आ जाएगा two into four to the power one. ये नंबर आ गया अब आपके पास। अब आपको क्या करना है, इन नंबर को आपस में कर दो सबको ऐड। ठीक है, क्या कर दो, ऐड। तो ऐड करके क्या आ जाएगा, पहले आप इसे सॉल्व कर लो। टू इंटू फोर आ जाएगा यहाँ पर, फोर की पावर वन है यहाँ पर, प्लस किसी की भी पावर जीरो होती है तो उसकी वैल्यू क्या हो जाती है, हम यहाँ four to the power zero है तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी वन। तो यहाँ आ जाएगा थ्री इंटू वन प्लस अब यहाँ आ जाएगा one divide by four. Further इसे सॉल्व कर लो तो ये आ जाएगा eight plus three plus zero point two five. ठीक है, आगे सॉल्व करोगे तो क्या आएगा इलेवन पॉइंट टू फाइव। तो ये आ जाएगा बेस टेन नंबर सिस्टम में इसका कन्वर्जन। ठीक है, अब हमारे पास क्या नंबर आ गया वन वन पॉइंट टू फाइव, ये है बेस टेन में। ठीक है, इसको आप, आपको कन्वर्ट करना है base5 में। तो आप कैसे करोगे, तो सिंपल है, जो decimal पॉइंट से जो पहले का नंबर है उसको आप क्या करोगे, अलग सॉल्व करोगे और decimal पॉइंट के जो बाद का नंबर है उसको अलग सॉल्व करोगे। तो पहले हम decimal से पहले वाला नंबर सॉल्व कर लेते हैं, उसको मतलब कन्वर्ट कर लेते हैं base5 number system में। तो कैसे करोगे, इस नंबर को आपको 5 से डिवाइड करते चलना है। जो भी क्वेश्चन आएगा उसे यहाँ लिखो, रिमाइंडर को यहाँ लिखना है। फिर से जो क्वेश्चन आएगा उसको आपको 5 से डिवाइड करना है, फिर जो उससे क्वेश्चन आएगा यहाँ पर लिखोगे और रिमाइंडर यहाँ लिखोगे। ये तब तक करते रहोगे जब तक जो हमारे पास क्वेश्चन है वो लेस देन 5 ना हो जाए। ठीक है, जो यहाँ पर हमारे पास क्वेश्चन आ रहा है। अब जब क्वेश्चन जो आएगा नया वो अगर लेस देन 5 हो जाता है तो आप प्रोसीजर को स्टॉप कर दोगे और इस डायरेक्शन में नंबर को कॉपी कर लोगे। ठीक है, तो देखते हैं कैसे करना है। हमारे पास है 11, इसको आप 5 से डिवाइड करते चलोगे। क्वेश्चन यहाँ लिखना है, रिमाइंडर यहाँ लिखना है। तो 11 को डिवाइड कर लो 5 से, तो आ जाएगा 5 टू जा 10, बचा 1, तो 1 आ जाएगा रिमाइंडर, क्वेश्चन आ गया आपके पास 2। तो क्वेश्चन यहाँ लिखोगे, रिमाइंडर यहाँ लिखोगे, रिमाइंडर आ गया 1 यहाँ से। ठीक है, अब फिर से जो क्वेश्चन आया इसको आपको डिवाइड करना है 5 से। फिर से डिवाइड करके देख लेते हैं। तो 2 है, 2 छोटा हो गया यहाँ पर 5 से, तो हमने जब भी प्रोसीजर हमने कब स्टॉप करना था, जब जो हमारे पास क्वेश्चन है वो लेस देन 5 हो जाए, तो 2 इज लेस देन 5। ठीक है, तो आप प्रोसीजर को यहीं स्टॉप कर दोगे और इस डायरेक्शन में नंबर को कॉपी कर लोगे, तो आपको यहाँ पर डिवाइड करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, तो हमारे पास नंबर क्या मिल गया हमें, 2 1, तो ये आ गया 2 1। किसका कन्वर्जन आ गया, इस 11 का, किसमें, base5 में। ठीक है, तो ये कन्वर्जन हो गया इस 11 का। अब हमें कन्वर्ट करना है 0.25 को base5 में, देखते हैं। अब 0.25 को क्या करोगे आप, 5 से मल्टीप्लाई करते चलोगे। ठीक है, मतलब पॉइंट के बाद जो भी वैल्यू है उसको आप 5 से मल्टीप्लाई करते चलोगे। तो यहाँ पर देखो जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा, 1.25 आ जाएगा। ठीक है, फिर जो पॉइंट के बाद नंबर है उसको आप यहाँ कॉपी कर लोगे, उसको 5 से मल्टीप्लाई करोगे। फिर से देखो सॉल्व करके सेम ही नंबर है तो यही नंबर मिलेगा हमें। फिर जो पॉइंट के बाद यहाँ पर हमें नंबर मिला उसको यहाँ आप यहाँ लिख लोगे और उसे 5 से मल्टीप्लाई करते चलोगे, क्योंकि हम किस में कन्वर्ट कर रहे हैं, base5 में, इसलिए हम 5 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तो अब फिर हमारे पास जो नंबर आ गया ये आ जाएगा। अब जो decimal पॉइंट से जो पहले के नंबर है इन्हें कर लो आप सर्कल कर लिया और इस सीक्वेंस में कॉपी कर लो, तो हमारे पास आ गया 1 1 1 और इसके आगे लगा दो पॉइंट। ठीक है, ये किसका कन्वर्जन होगा, इस 0.25 का। ठीक है, और 11 का हमें क्या कन्वर्जन मिला था, 2 1, उसे आप यहाँ लिख लोगे। तो हमारे पास ओवरऑल नंबर जो आ जाएगा वो आ जाएगा ये, ये किसमें होगा, base5 number system में। तो हमारे पास पहले क्या नंबर था, 23.1, जो कि था बेस 4 में, उसे हमने कन्वर्ट करा बेस 10 में। बेस 10 में हमारे पास कन्वर्ट करके नंबर आया 11.25। फिर हमने इसे कन्वर्ट करा base5 में, तो base5 में क्या नंबर आया, 21.111। ठीक है, तो इस तरीके से आप बेस 4 को कन्वर्ट करोगे base5 में। Thanks for watching.